पाठ दस नीम रमेश को एक दिन एक कुलहाडी मिल गई वह कुलहाडी लेकर बाहर निकला सामने नीम का एक पेड था रमेश उस पेड के तने को कुलहाडी से काटने ही लगा था कि कहीं से आवाज आई उसे बड़ा आश्चरे हुआ क्योंकि आसपास कोई न था वहध्यान से सुनने लगा उसे लगा कि पेड उससे कुछ कह रहा है रमेश तुम मुझे क्यों काट रहे हो क्या तुम नहीं जानते कि मैं तुम्हारे कितने काम आता हूँ रमेश मेरी पत्तियों को देखो ये पत्तियां इतनी घनी हैं कि सुर्य की किरने धर्ती तक नहीं पहुच पाती और मेरे नीचे सदा चाया बनी रहती है तुम भी तो अपने मित्रों के साथ मेरी चाया में बैठते और खेलते हो तुम्हें मेरे नीचे बैठकर आनंद आता है न तुम्हारी ही तरहें दूसरे लोग और पशु भी मेरी चाया में बैठकर आराम करते हैं इतना ही नहीं मेरी पत्तियों पर जब सूरे की किरने पड़ती है तब ये हवा को शुद्ध कर देती है तुम्हें कभी किसी को गरम कपड़ों के संदूक में मेरी सूखी पत्तिया रखते हुए देखा है क्या तुम जानते हो वे ऐसा क्यों करते है ऐसा करने से गरम कपड़ों में कीड़ा नहीं लगता मैं किसान के अनाज की भी रक्षा करता हूँ अनाज में मेरी सूखी पत्तिया रख देने से उनमें कीड़ा नहीं लगता मेरी सूखी पत्तियों को जला कर धुआ कर दिया जाए तो मच्छर भाग जाते है मुझ पर फूल और फल भी लगते है मेरे फल को निबौरी कहते है मेरे फूल और निबौरी भी बहुत काम की चीजे है इन्हें खाने से पेट की बीमारियां दूर हो जाती है निबौरी की गुठली से जो तेल निकलता है उससे साबुन बनाते है निबौरी की गुठली का तेल और इस तेल से बना साबुन पूड़े फुनसियों को ठीक कर देता है बच्चों को फुनसियां बहुत तंग करती है अगर फुनसियों पर मेरी छाल घिसकर लगा दो तो ये फुनसियां ठीक हो जाएंगे क्या तुमने कभी मेरी दातुन से दात साफ किये हैं? ये कड़वी तो जरूर होती है पर दातों के लिए बहुत अच्छी होती है इससे दात मजबूत होते हैं और उन में कीड़ा भी नहीं लगता बुखार में तुम मेरी जड़ को पानी में उबाल कर पीलो तो तुम्हारा बुखार दूर हो जाएगा देखा तुमने? मैं तुम्हारे कितने काम आता हूँ? मेरे सभी भाग किसी न किसी काम में लाये जाते हैं अब तो तुम जान गये ना कि मैं बीमारियों को भगाने वाला पेड हूँ मैं सब जगह आसानी से लगाया भी जा सकता हूँ इसी लिए क्या गाउं, क्या शहर सब जगह लोग मुझे लगाते हैं और मेरी ठंडी चाया में बैठ कर सुखी होते हैं नीम की ये बाते सुनकर रमेश को बड़ा आश्चर्य हुआ वह सोचने लगा कितना अच्छा है ये नीम का पेड और मैं इसे काट रहा था कठिन शब्द कुलहाडी कराहना कराहना आनंद संदूक शुद्ध निबौरी फोड़े फुनसियां फोड़े फुनसियां कराहन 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 झाल कराहन पोड़े कराहन